हम प्रताब का स्वाभिमान वो हल्दी घाटी भूल गए पूज्य पद्मिनी के जोहर की वो प्रिपाटी भूल गए हम प्रिश्ण चंद्र ने बैश्ण चंच मिटा डाला राम चंद्र ने रक्ष कुलों का पूरा पंच मिटा डाला आज गाओं की खादिर हमने महाबारत करना ला था गुरूब चेटर के युद्द स्थन को शौनित से फ़र डाला था चक्चे छूट गए अकपर के राणा की हूंकारों से अंग्रेजों को धूल चिटा दी छासी की तलवारों से आयाय inom वाला था शरी खेन वल्यद्र को भूल वे भी याद करो हम हस्ते हस्ते फासी पर वी घुद गेरेखी कुम के हमाले की गोदी में कि मैं आपसे एक प्रतिट्ग्व्या करके जा रहा है मेरा चब तक इस भल में प्रान रहेंगे intentionalение automatic को कभी दूल ही भून तुम्य हिमाले की गोदी ने अपना लहु पुकारा है भारत मा का मस्त खम को तानों से धी प्यारा है इस पंक्ती पर मुझे थोड़ा सा ये दिखा दिया करें कि आपको भी उतना ही प्यारा बस शायद मेरा खांप हो जाएगा निमेदन कर राम तभी गुलामी की जंजीरे कभी खात पतिगात से है एक सभी के काल खंड में बेशक जिंद्राबात से है अब रोधों ने रुद्व किया अब रोधों ने रुद्व किया पर कदम भार कर रूखे नहीं इंज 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 कटवे युद्ध मेशी शमारे चुके नहीं दो सेनिकों के मस्तक पाक किये जए हेम राज का मस्तक लाट कर हिंदुस्तान नहीं आया जाएगा तालियों का विश्य नहीं है ये भाशा नहीं बोले गई वो मां अपने बेटे का मस्तक साने के लिए पांच दिल तक अन्न जल करते आपक करके एंशन करती रहे एक पत्रकार समाज के व्यक्ति ने उस माच से प्लूच लिया मा जब तुमने बेटे के प्रान देश पर नुचावर कर दिये पिर क्या आवश्यक्ता तुम अपने बेटे का मस्तक पाने के लिए अन्शन करती हूं उस माने कहा बेटा जिस दिन मैंने सेला में भाति कराया मेरे बेटे के प्राम मैंने देश पर नोचवर कर दिये लेकिन आखिर तो मा हूँ नौ महीने तक उसका पालन पोशन मैंने इसको उखने किया है क्या उसके अंतिम दर्शन का अधिकार एक मा को नहीं मिलेगा पत्रकार जिती था पत्रकार ने कहा मा तुमें मस्तक मिल गया तुम क्या करोगी मा उस मा ने कहा बेटा मेरे बेटे का मस्तक में मेरे लिए नहीं चाहती थी मैं तो ये देखना चाहती थी that day API उब के दुश्मने तो उसकी फ्रूपटिगा तुनाव करश स्था वेश धुश में दो उसकी दुश्मन की तशावत कैिसी थी अपसामने घथी तो कि सिक्षन उसके घंण केृफ शुपकर 50 कंग ती दुश्मन कम ख़रते तो अपने नन्ने छे वर्ष के पोती को बताना चाहती थी कि देश के दुश्मन जब सामने खड़े हो तो देश वक्तों के चेरे की भाव भिंगियों कैसी होगी चाहिए मा अब तुमारे बेटे का मस्तक लाट कर तभी हिंदुस्तान नहीं आएगा मा उस मा ने रोते हुए पुछा बेटा इसा क्या हो गया बेटा उस बेटे ने कहा मा मैं पिछले जिनों पाकिस्तान जाकर आया था मुझे वहाँ पता लगा कि तुमारे बेटे के मस्तक पर महाशोद हो रहा है अनुसंधान हो रहा है इस बात का अनुसंधान हो रहा है कि हिंदुस्तान के सेनिक के मस्तक में ऐसी क्या खास बात होती है कि वो तकने को तयार हो जाते हैं लेकिन चुकने को तयार नहीं होते है हुए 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 हु भारत मां की गर्वितमर कहानी है मत भूलो प्रणवीर तिग्या दो बार संसद के दोनों सदनों में ये प्रस्ताव पारित हुए सर्वसम्मत प्रस्ताव थे कि हम आमारी जमीन वापस लेकर रहेंगे लेकिन 1994 में के बाद ये बात वापस नहीं उठी तब ये एक बड़ी संस भारत के जैकारों से कदम कदम पर भारत मां की गर्वितमर कहानी है मत भूलो प्रणवीर तिग्या जो संसद में ठानी है सूर्य पंश की तरनाई में भागड की इस तरनाई में जवागी जबर जवानी है अरे समचोच को में हार गए वो ठक्ती वापस लानी है आश्मीर के जर्रे जर्रे पर अधिकार हमारा है और भारत मां का मस्तक हमको प्रानुक स्वारों से अंतिम पंक्तियां पढ़कर अपना स्थान लेना चाहता हूं आपसे इजाज़त चाहता हूं जिनका पोरिश मर जा जाता है बहुत अच्छा संचालन मेरे भाई अशोख सुधरानी करके मैं जिनको सुनने के लिए इस यहां पर आया हो आधन यह मंताच जी यहां पर विराजमान है आधन यह तेज भाई आधन करना जिनका पोरुश मर जाता है वे जीते जी मर जाते और जिनके पाजू नही प्रते विंद्द नी थडगता देश दिलों में थह दयतार्पट देश दिलों में और नहीं बर्बाद जवानी है और नहीं ऊबलता रख रगवों में रख नहीं वो पानी है अरे दुर्धर्ष विवस्पान अरे दुर्धर्ष विवस्पान अमंद कार से हिर्द करो और देश विरोधी दुरा चरण को पोरुष बल से रुद्ध करो वक्त पड़े तो अरिश्वनी से श्वेथ धरा को लाल करो ता अरे पुदिध्याज़ आति पालं से जगने ऊंचा भाल करो हिंसक दंभी दुष्ट दरिंदे स्वाबिमान की पंति खड़ी करना चाहता हूँ आपके मात्यम से हिंसक दंभी दुष्टत दरिंदे आप लोगों से बीज़न करो इंचक तम्मी दुष्टत दरिंदे दुष्टत का मत चूर करो या तो शीश कुछ दालो या चुगने पर मज़बूर करो इदिहासों के दंश मिटा कर दाग दंश के भूर करो और अब दल की खुली चुनों की हिम्मक से मन्जूर करो गुरू ख्यत्र के क्ष्ट पार्थ में पौरुष का संचार करो चक्र सुदर्शन धारण करके अर दल का संधार करो अब धीरज का धर्ण किया एक निवेदन और करता हूं साथ जाते जाते अंतिम चंद पढ़ रहा हूं अंतिम पंक्तियां पढ़ने जा रहा हूं लेकिन जो अगली दो पंक्तियां पढ़ रहा हूं अगर उन दो पंक्तियों पर एक भी वक्ति खामोस रहा तो आज के बाद मैं प्रतिग्या लेता हूं इन दो पंकियों का पाथ हिंदुस्तान में कहीं नहीं करूंगा यहीं छोड़ कर जाओंगा यह दो पंकिया आप सबको सुपर्द करता हूं मंच सही सुपर्द करता हूं अब धीरच का धरण किया तो देश बहुत पचताएगा अब धीरच का अंधरण किया पंदेश बहुत पचताएगा बहुत पचताएगा युद्धभौश करदाओ वर्ना श्री नगर बीच जाएगा युद्धभौश करदाओ वाव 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 सच्ची जिजावणी सूरज का लाचार समर्पन हमको नहीं गवारा है सूरज का लाचार समर्पन हमको नहीं गवारा है बेश चरण में मस्तकरपन डड़ संकल्प हमारा है नेत्र तीसरा खोलो शंकर नेत्र तीसरा नेत्र तीसरा खोलो शंकर तब लभू की तारा है भारत मां का मस्तक हमको मुझको बुझाने के लिए है आंधियां घंगोर पर आंधियों में भी सदा जलता रहूंगा तेज थारे भी बहाने के लिए आविश्चतत पर थार के विप्रीद भी बढ़ता रहूंगा हैं करोड़ों सूर्य वेकिन फैसला मेरा निरंतर दीभूं आलोक कासं कंप लेकर मैं तमस्वी बस्तियों की चातियों पर पामुधर कर अंधकारों से सदा लड़ता रहूंगा यहें तब और जब पंडित योगेर निर्शर्मा कविता पढ़ रहे थे तो ऐसा लग रहा था जैसे साक्षात लिवे का नंद बोल रहा हो साक्षात लिवे का नंद बोल रहा हो एक बार एक बार दोनों हाथ उठा करके जांदार शांदार तालिया पंडित योगेर निर्शर्मा के लिए कई बार इन्होंने सैनिकों के बीच में जाकर के बार के इरेजिमेंट में जाकर के तुमसे जो प्यार कर लिया हमने और चारमिसे ये के दिल को नाशाट करती रहती हूं खुद को बर्बाद करती रहती रहती हूं खुद को बरबाद करती रहती हूँ मुझको डस्मे लगी है तनवाई मैं तुझे याद करती रहती हूँ और चार मिस्मे मुझे अच्छे लगते हैं इसलिए बीच में पढ़ देती हूँ के रंग ही रंग हो सिर्फ जिसमे ऐसी तहरीर क्यों मांगते हो जब मैं फुद हो गई हूँ तुम्हारी मेरी तस्वीर क्यों मांगते हैं बाद शुक्रेश बड़ी महबबत इस शाइटी को सुनके बता दिया आपने यह इस बात की खुशी है और इस खुशी के इजहार में एक मतला और पढ़ती हूँ के करतलू ऐतराफे मुहबबत तुम फसाना बनातो न दोगे क्या बाबा मैं तुम्हे हट्तु लिग दूम अगर तुम दोस्तों को दिखातों न दोगे और यह चार वार तालिया जो नार वजाना है मुंतार नत्रीम के लिए वह सही वक्त पे सही क्रम ता आपका मुंता थी यही क्रमी था नहीं नहीं आप लोग अच्छा सुनते हैं इसमें कोई शक्री और मुझे बिल्कुल उम्मीद थी आप लोगों से कि आप लोग कविता को शाइरी को गजल को नजम को बहुत अच्छे से सुनना जानते हैं मैं आप लोगों को अच्छी तरह जानती हूं और बस दिल में थोड़ी सी थोड़ा से चोड था जो मैंने आप से शेर कर दिया कि हो सकता है कुछ गडबड हो जाए लेकिन आप सचेश होता हैं और मेरी उम दर्टियों से तक यहां बनने वालों को ताज बनाना पड़ता है औरुअ बादम से कुछ शेर बढ़ती हूं, उसका उपला सा बढ़ा दीजे और ठोड़ा सा इको डाल दीजे, कियोंकि मेरे गले में कुछ भी नहीं है, आपको करना पढ़ेगा, सास देना पढ़ेगा, मैं हाज़र थोड़ा पेस बढ़ा दू, क्योँकि बेबी को पढ़िये पढ़िये तो यह वाले बजा अच्छा सुना पूरी मसने के साथ सुने। उसी हवा में बहते रहते हैं, शुरुवाती दौर में कोई नहीं, आपकी भी कोई गल्पी नहीं है, मैं पढ़ती हुदी, आप सुने ना मैं हाथ। सारे हम भूल जाओं गेवादा करो, सारे हम भूल जाओं गेवादा करो, आप खुशिया मनाओं गेवादा करो, आप खुशिया मनाओं गेवादा करो, देखो सारे परन्दे मी घर आ गए, आप भी लोट आओं गेवादा करो, आप भी लोट आओंगे वादा। जिन्दा बावत, जिन्दा बावत, बहुत शुत्रिया बहुत मुभबत से आपका सुना और शायरी को सुना, इसके लिए बहुत पराम करती हूँ, पुशिश करती हूँ. क्या बावत? ये पंपिया भी आप तर पहुचा है, अच्छे सुन रहे हैं. हर तरफ ढूंडती है निगाहे तुहे, बहुत मुभबत से धरी हुए लिए लिए, दिल धड़कता है हर पल तुम्हारे लिए, दिल धड़कता है हर पल तुम्हारे लिए, ऐसा महसूस होने लगा है मुझे, ऐसा महसूस होने लगा है मुझे, हो गई हो मैं पागल तुम्हारे. वाह, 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 वो गई हुँ, मैं पागल तुम्हारे लिए, और ये चार्ट बंतिया भी मुझे पसंद आशनी आपको, बेटी हुँ, आप तक पहुचेंगे, सुभाने लगा शाम आने लगा सुभाने लगा शाम आने लगा मेरे बुटो पितना आने लगा मेरे बुटो पितना मुआने लगा तेरे दिल को नहो मेरे दिल को तो अबे थोड़ा थोड़ा सा आरा मुआने लगा थोड़ा थोड़ा सा आरा मने लगा थोड़ा थोड़ा सा आरा मने लगा आराम से सुना है आप मैं मैं चाहती हूं बेख्यों अधियों वह सकता है किसी जर्य से आप तक पहुची भागर मैं पढ़ती हूँ मेरी पैचान के पंपियां बेवफा अपे तो आजा खुदा के लिए बेवफा अपे तो आजा खुदा के लिए उम्र भी अपे निपल के जपकने लगी मेरे सुने से बालों में तेरे बिना मेरे सुने से बालों में तेरे बिना थोड़ी थोड़ी से चान्दी चमके थोड़ी से चान्दी चमके थोड़ी से चान्दी चमके शायरी को सुनते हैं आप चान्दी को आपने जिस तरह सुना मैं सलाम करती हूँ आप लोगों को अब ये चार्ज बंग्तियां और महिलाओं की तादाद भी यहां मौजूब थी अभी भी है ये पंग्तियां मैं आप तक पहुंचाती हूँ और आप पहुच जाएंगे आज पीपल की पायर तुहारे लिए आज पीपल की पायर तुहारे लिए वैसे रिशं के कपडे पहनती हूँ मैं आप पहन लोगी मलमल तुहारे मुझा एसे उमीद नहीं थी कि मेरे लिए भी माला आएंगी लेकि मुझे बहुत शुत लिया निशा एक और करेंगे वंस भूर आप ताल्यागदा एक और करेंगे वंस भूर करेंगे यह वहां साड़ा देता है भरपूर देता है और यह नगरपालिका में भीधिये माला है आपके लिए नगरपालिका तो अभी कुछ कहा नहीं जा सकता अभी तो दो कभी बाकी हैं दो कभी शेश हैं नहीं मैं ऐसा कुछ नहीं कह रही हूं क्या हां बाकी है क्या अभी बहुत कभी बचे हैं तो नगरबाले का बहुत खुपसूरत प्रग्राम आपके बीच में नगरबाले का नेकराया है तो मैं चाहती हूँ इस बार जोरदार तालिया उन सभी लगों के लिए जो इस कारिक्रंट से जोड़े हुए है अगरने जलत जी और जितने भी उनके सही होगी साती है उन सब के लिए बहुत खुपसूरती के साथ मैं आप तक लिए प्रोग्राम पहुंचा रहा है तो मैं चाहती हूँ कि अगर आपका हुप हो तो जिस जो मेरी पहचान है मेरी शनाफ है वजल अगर आप चाहते हैं सुनना मुझसे वजल मैं गीत भी बढ़ सकती हूँ लेकि चाहती ही मैं हूँ कि एक वजल आप तक जुरूर पहुचा हूँ उसके बाद में जैसा आपका हुप होगा मैं वैसे पढ़ूगी एक मतला और दो तीन शेर पढ़ूगी बस उसके बाद मैं आपकी जो महनत हैं वो सब तमाँ हो जाएंगी तू जो हो गया किसी और का गजल के वीच में अगर ये सब ना हो तो फिर काहे कि गजल एक बात आले मुझा दीजिए मेरी हौस्णा अवजाई कर दो तू जो हो गया किसी और का मुझे इसका कोई गिला नहीं तू जो हो गया किसी और का तू जो हो गया किसी और का मुझे इसका कोई गिला नहीं तू जो हो गया किसी और का अब तलक मुझे ये जवाब मिला नहीं तू जो हो गया किसी और का जो हो गया किसी और का मैं पड़ती हूं और आप लोगों का पूरा ध्यान लांती हूं जो मेरी पसंदीदा गजल है मैं चाहती हूं कि आप इसको ध्यान से सुनने हाजर करती हूं मुझे भी किसी की तलाश थी मुझे भी किसी की तलाश थी मुझे भी किसी की तलाश थी कि तुझे मुझे सा कोई मिला नहीं मुझे सा कोई मिला नहीं और आखरी शेर शेर्टियों में जालती हुझी, बजल को पढ़ना जितना मुश्किल होता है, सुनना उससे भी जादा मुश्किल होता है, आप में सुना, आप अच्छा सुन रहे हैं, बजल का आखरी शेर कोशिश करती हुआ तक पहुंचे, तू सजा का मेरी हठेली पे, जो हिना के फूल तो मानती, तू सजा का मेरी हठेली पे, जो हिना के फूल तो मानती, ये जो फूल दागे हैं खबर पर, ये मेरी वफा कसला नहीं। और मजल का आखरी शेर, बहुत मजबूती के साथ पढ़ती हुँ, बहुत कुपसूरती के साथ सुन के बता दीजेगा, आप हाजर बढ़ती हुँ के, किसी और पे, आपकी नज़र पढ़ती हुए, किसी और पे, जुनब से चला, तो मुझे निशाना बना लिरा, किसी और पे, जुनब से चला, तो मुझे निशाना बना लिरा, मुझे ये बता के मेरे स्वा, तुझे और कोई मिला नहीं, तुझे ये बता के, मेरे स्वा, तुझे और कोई मिला नहीं, तुझे हो गया किसी और का, अई अगा, जाँ अगा, फ़िक्तर आने-जाने वाला कोई काम नहीं है, सीदे-सीदे एक नजल के लिए मुझे भुप मिला है, तो मैं चाहते ही उनके बंद आखिए, गर से निकले लिए, गर से निकले और जुए, एक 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 याद लाया है तिक तो लग रहा है तो पड़ूंगे पुराने दिवाने बेटे लिए सब पता याद रहा है तो वही वही बोली रहा है एक गीत के लिए मुझे हूफ मिला है तालिया वालिया बजा दे एंसे बोले है तालिया वालिया वहां जाके बरसोरी जहां पूरे सबरी कितने लोग ब्रह्म है बैदरीया रे वहां जाके बरसोरी जहां पूरे सबर्यां बैदरी यारे नदिया पी लेखे आए परबत पी लेखे आए उट उटके ठच गई ने जरिया रे वहाँ जाके बर सोरी जहां पूरे सवर्या बर गरिया रे मुझसे दीवाली का दीप नहीं जर्ता सुनी सुनी राहों में पाओ नहीं चर्ता बात नहीं चुपती है शब्द नहीं मिलता दी आए जुबले में खाब नहीं पलता आसु बाहाते हुए मोती उटाते हुए बीतर ना जाए ओ मरिया रे मरिया रे वहां जाके बर सोरी जहां पूरे सवर्या रे बन वारें ताहले बुपती आकरी बन पर देओ इस गीत का वागे समा बें और रिया रे कज़रा लगाओं तो बह जाए कज़रा कजरा लगाओं तो बह जाए कजरा बिंदिया जाओं तो गिर जाए बिंदिया पुरवाई छेद करे सर के नाचरा लाख सिंदार करूं तंके नाम खोडा खिड़की ना खोलू कभी भुकसे ना पूलू कभी जाओं ना घर से बजरिया जे वहां जाकि बरी सोरी जहां पूरे सबरिया बर्जरिया है जाओ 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 अब वो नजम जिसके हम लोग सब दीवाने हैं फैन हैं बस एक छोटा सा निवेदन उस नजम के बीच में कोई चल चल ना हो कोई उटके ना जाए ऐसा लगेगा जैसे घोर की इस प्रतम किरण के पूटने से पहले आप कहना वो नजम जिसके लिए मुझे हुप मिला है मैं खुद भी चाहती थी कि वो नजम आपके बीच में जूरूर पढ़के जाओ तो कि जहां भी मुझे अच्छे सच्छे शोता मिलते हैं तो मैं कोशिश करते हूं उस नजम को जूरूर पढ़के इस नजम का नाम है सरहत पार अजीज के नाम और सरहत पार से हमारा मतलब सिदे सिदे पाकिस्तन से बात करना है।-। आपकी जुबान मेंलड़ हैं और किस तना से गड़े इने यहazed 25 पाफ पहुँचा आई। इस नजम का नाम सरहत पाड आजीजों के नाम और इस नजमेए एक लभज का इस्तमाल किया है अजीज इस तरह से इस्तमाल किया है ये बाद आम तक पहुँचेगी ऐसी अम्रीम में करती हूँ और नजम यहां से शुरू करती ह llevे आप धि आजीजों मुझे कुछ तुमसे शिकायत भी नहीं आजीजों मुझे कुछ तुमसे शिकायत भी नहीं और उस सच कुछो तो अब इसकी जुरुरत भी नहीं एजीजों मुझे कुछ तुमसे शिकायत भी नहीं और सच पूछो तो अब इसकी जुरुरेत भी नहीं बस जो एक तुमसे तालुक था उसी की खातिर हवायानी पे है मजबूर जबानी शायर आही जानदा है कभी तुमसे बिछड़ने का ख्यार कल्बे विसास को होता है जुदानी का मलार एजीजों मुझे कुछ तुमसे शिकायत भी नहीं और सच पूछो तो अब इसकी जुरुरेत भी बाच प्यार मरज मेहां से शुरू होती है क्यों जुरुरत है एजीजों मुझे कुछ तुमसे शिकायत भी नहीं क्यों तुम हैं हमसे वो पहली सी मुहबबत न रही दिल के अर्मानों में खिलास की जन्रत न रही भाई में भाई का क्या होता है हम भूले गए तुम तो इसलाम की रसमत का सबक भूले गए एजीजों मुझे कुछ तुमसे शिकायत भी नहीं बतौरे खायस यह भाई मुझे लगता है आप सबके मन की बात कहने की वो शिश्की है वो बन में हासित करते हैं जन्नते वादिये कश्मीर पे जगडा क्यूं है ये लाका तो हमारा है तुम्हारा क्यूं है जन्नते वादिये कश्मीर पे जगडा क्यूं है ये लाका तो हमारा है तुम्हारा क्यूं है तुम्ने तो अपनी ही मर्जिस बतर छोगा था अपनी ही मर्जिस बतन छोडा था अपनी खाहिश से ये सहने चमन छोडा था फिर भला हिंद पे हम अपना जदाते क्यूं हो और दुसके कश्मीर में लोगों को सदाते क्यूं हो एसी जों मुच्छ तुम्हार सब्सक्राइब लेकिन आप उसी तरह सुनदे बताएए गज़े से आपना ज़नते वादी कश्मीर पे ज़गरा क्यूं है ये लाकात तो हमारा है तुम्हारा क्यूं है तुम्हें तो अपनी ही मर्जी से बतन छोड़ा था अपनी खाहिश से ही सहने ज़न छोड़ा था फिर वाला हिंद में हम अपना ज़नते क्यूं हो और गुस्के कश्मीर में लोगों को सदा दे क्यूं हो एजीजों मुझे कुछ तुमसे शिकायत भी नहीं और सच पूछो तो अब इसकी जुरूरत भी नहीं करना तो सिखाता नहीं मजहब अपना राह ऐसी तो दिखाता नहीं मजहब अपना अपने मजहब में तो जाइज नहीं तहशक की गर्दी जुल्म की आद जगानों में भला किनी भर्दी का सिखाते उत क्यों हो में भाइ को भाई से लडाते हो एजी जुरूısı मैं जिस और कोई आ रहा है किया अच्छा बहुत हो एजीजों मुझे कुछ तुमसे शिकायत भी नहीं और उस सच पूछो तो अब इसकी जुरूरत भी नहीं और आखिवन पढ़ते हूं पर इजाज़त चाहूंगे आप रगोंसे उसमें खलाफ किसे कहते हैं तब जानोंगे रूह इसलाम की क्या असल है पहचानोंगे तब ये समझोगे के इंसान की पीवत क्या है खुट का पूल है क्या जान की पीवत क्या है तब हमारा तुम्हें इस सार नजर आएगा ओ पर सरहद के तुम्हें प्यार नजर आएगा एजीजीजीजीजीजीजीजीजीजीजीजीजीजीजीजीजीजीजीजीजीजीजीजीजीजीजीजीजीजीजीजीजीजीजीजीजीजीजीजीजीजीजीजीजीजीजीजीजीजीजीजीजीज अगे चलके राम रहेंगी गद्धी आप भी संभालेंगे प्रभी मरी भरोसा हो गया आए दोस्तों मुझे अच्छा लगता है कि रात के और की प्रधम किरण में भी इतना उत्सा मैंने मैं भी आज़नी योगन शर्मा की बात का समर्दन करता हूं लगपक सौ कवी सम्मेलन गुजर गया हूंगे तब जाकर के ऐसा वातावरन ऐसा उत्साच शूताओं में देखते को मिला है एक बार पुजोर तालिया मुंतार नसीम आपके सामने गरतीर से नहें पर देखते में गोट बॉछे चेहरा करते हैं इतने अक्षे और सच्छे शूता मिलें थो फि म minder के अकुद के लिए वह आप तक पॉंचाने की गोशिश करते हैं तो अब मेरे मलं के जो मुक pores bugs कर जो मेटिने बहना जाते हो और अगर आपको-सुन आपने नाम के फीचे जी लगाया मेरा जीवन दन्य हो गया बगवान की कसा में स्वागत, स्वागत मेरे लिए बड़ा मुश्किल होता है ये सब बात सीट है हम बहुत जादा तो विता में बात कर सेथी हूं स्वागत, मुटत, तुम्हें मुटत, पड़ी घर से निकली तो थी मैंने सोचान था घर से निकली तो थी मैंने सोचान था इतनी मुश्किल मुला आत हो जाएगी क्या हो बरती के मौसम बदल जाएगा काहबर थी कि मौसम बदल जाएगा और रस्ते में बरसात हो जाएगी और रस्ते में बरसात हो जाएगी हो जाएगी और इसे से जुड़ी हुए चाह जाती हा दोनों रोते रहे ऐसा रुख मोड़ दो इसकी मर्जी है दोनों का दिल तोड़ दो इसकी मर्जी है दोनों का दिल तोड़ दो ये जमाना तो मस चाहता है यही मैं तुम्हे छोड़ दू तुम मुझे छोड़ दो मुझे छोड़ दू तुम मुझे छोड़ दो और यभी पसंद है मुझे अपनी चार पंकिया तो पड़ दो हम पे तोड़े थे जो भी सितम आपने आज सारे सितम याद आने लगे फिर मिला है रसे में वफाई का हम फिर मिला है रसे में वफाई का हम आपको आज हम याद आने लगे आपको आज हम याद आने लगे आपको आज आने लगे मैंने माना तु आशक मेरा हो गया सारे दुनिया की नजरों से तु खो गया सारे दुनिया की नजरों से तु खो गया तु ने क्यू आज तक मुझे से कुछ ना कहा तु ने क्यू आज तक मुझे से कुछ ना कहाँ अब कहाँ जब कि मेरा निकाह होगा कि यहों बच्चे को मर रहे नहीं मैं आपको सेलाम करता हूँ, सेलूट करता हूँ आपने कवी सम्मेलन को आज जिया है कवी सम्मेलनों का भविश्य जहाँ कविता की द्रिश्टी से थोड़ा भुत मरता चला जा रहा था लेकिन आपने विश्युत कविताओं का आनंद लिया है इसने बासवाडा की धर्ती से एक नया इतिहास दिखा जा रहा है आज कम से कम 23 सक्तूबर को जो 24 सक्तूबर में प्रुवेश कर चुका है आईए मैं कारिकरम के अध्यक्ष महोदे को सर बैठ जाओ आपको अपनी पत्नी की सहेली की कसम अब इससे बड़ी कसम तो मैं देवी नहीं सकता भाई साब बैठ भी गए दोनों लोग कितना दरते हैं लोग भाई साब और कितना चाहते हैं आईए दोस्तों मैं व्यंग के उस बड़े शिल्पी को बुलाना चाहता हूँ जिसका नाम होता है तेट नारायंग शर्मा बेचेन चंबल की घाटी से निकल कर तहां केवल डाप्यू होते थे वहां से व्यंग का एक बड़ा कलमगार निकला और जिसने पूरे हिंदुस्तान में और हिंदुस्तान से बाहर जाकर के 15-17 देशों में हिंदी को इस्थापित किया हिंदी व्यंद को इस्थापित किया उस बड़े व्यंदकार के लिए आपकी बड़ी तालियां बिखरें कारे करों में शिपर बलशक्ति के लिए परणाम करता हूं कई बार आपके शहर में मुझे आने का अउसर मिला है और आज मेरे साथ बहुत बड़ा सड़यंत रुप गए और उस सड़यंत का नतीजा ये है कि देश का एक उभरता हुआ अध्यक शाफ के आगे खड़ा है इन्होंने जो मेरा कीमा आज बनाया है देवरिशी नारत ने एक दिन ब्रह्मा जी से पूचा जाए कि मनुष्य से अगर पाफ हो जाए तो उसे क्या सजा दी जाए ब्रह्मा जी ने कहा उसे कविशंबिलन की अध्यक्सता दिया चौधा कवियों को मैंने सुना जब मैं पहले कवी को सुन रहा था तो ये पूरा प्रांगल भरा हुआ था अब आप सीमित लोग हैं लेकिन मैं यह अच्छी तरह जानता हूं कि युग कोई सा भी हो परिस्तित ही कोई सी भी हो पांडव सदेख मौर्वों से अच्छे हुए क्या बाद है मैं बचे हुए पांडवों को प्रणाम करता मूं मेरा सौधा के क्याप मेरे हिस्से न आ आए आप जितना अच्छा सुन ले हैं बहुत अच्छा सुzक गड़ु ने तना अच्छा सुनाया मेरा मन करता है कि नो उन्हें इक चार तुंकिया सोnine जादू गर्मी जादू करने जबतू आती है तेरे लहजे से केशर की खुश्बू आती है आखे क्या है मीर तकी के ताजे मिश्रे है इनको बे समझेंगे जिनको उर्दू आती है लेकिन आपने उनकी उर्दू को भी समझा आपने उनकी फार्सी को भी समझा और उनकी बेहर से जो अपनी बेहर मिलाकर रखी मैं आपको सलाम करता है मैं क्रम में हूँ तारी क्रम बहुत खित चुका है सर्दी बहुत है चूंकि मैं क्रम में हूँ इसलिए मैं पढ़ू ना दी और मैं ब्यंदी की भाशा कर दी जिन्ग क्या होता है जिन्ग मैं कहा कुछ जाए और समझा वही जाए तो समझाये जाए जैसे मैं आपकी आपकी परिक्षा लेता हूं उससे समझ के बता देना तो मैं समझ आँगा आप यंद्ग समझते पस्ति दो विद्वाएं आपस में बादचीत कर रही थी गोड़ू आपस में बातचीत कर रही थी एक विद्वा ने दूसरी विद्वा से कहा मुझे तो इन शुहागिनों को देखकर तरस आता है मुझे तो इन स्वहागिनों को देखकर तरस आता है इन स्वहागिनों से अच्छी तो हम विदवाएं हैं कम से कम हमें पता तो है कि हमारे पती कहां है समझे समझे ने आप दो इत ने सब समझे ने नो ये रात वर सारे कभियों ने रोया यहां पर ईठिकर देफ्परीशे को गया और देफ का उद्धर कुछ नहीं कुछ दोस्तों प्रeष आधनार इनकाल से अच्छा सा अच्छा है अच्छा रहेगा कि इस देश प्षट भी क्राब नहीं के ति मैं खुद खराब हो गया। वाहर। जिस दिन मैंने खुद में सुधार लाना चालू कर दिया। देश अपने आफ सुधारता चला है। आज तो मेरी अध्यक्सिता सार्थ हो जाएगा यह जो इन्होंने मेरी मौत पिट्टी का कारिकुल किया इंगलेंट अपने बैभब से सबको पचाड़ रहा है अहां इंगलेंट अपने बैभब से सबको पचार रहा है अमेरिका अंत्रिक्षी में जन्ने लाड़ रहा है जापान 11 वी विंडो के लज़्दी खड़ा है वोटो मोबाइस में जर्मनी का जादू तगड़ा है इधर चीन ने पूरी दुनिया में अपना प्रोडेक्ट होता है